सब्सक्राइब कीजिए टेग गूरू सपोर्ट चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके दोस्तो अगर आप वाटसब पर किसी को कॉल या वीडियो कॉल कर रहे हैं लेकिन आपका कनेक्शन फेल बता रहा है या फिर वहाँ पर कनेक्शन का प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं तो चलिए सीखते है तो दोस्तो इसके लिए मैं आपको 2-3 troubleshoot बताऊंगा इसको अगर आप fix कर लेते हैं तो फिर आपका ये problem कभी भी नहीं आएगा तो चलिए start करते हैं तो दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर मैं एक WhatsApp एकाउंट पर call करता हूँ तो यहाँ पर मैंने वीडियो कॉल लगा लिया है तो देखें यहाँ पर मेरे वीडियो कॉल लगा लिया है लेकिन अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं calling लिखा हुआ है लेकिन फिर भी यहाँ पर आप देख सकते ringtone नहीं बज़ रहा है घंटी नहीं बज़ रही है नहीं मेरा call connect हो रहा है तो चलिए इसको ठीक करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ इसको मैंने cut कर दिया ओके तो यहाँ पर आपको विडियो कॉल नहीं लग रहा है तो एक बार आप aeroplane mode on कर दिजिए उसके बाद आपको थोड़ी देर के लिए wait करना है फिर यहाँ पर aeroplane mode को दोबारे से हटा देना है अब यहाँ पर आपको दोबारे से अपने mobile का data या wifi on करना है अब यहाँ पर आपको चले मैं दूसरा trouble suit बता देता हूँ अब आपको आजाना है सबसे पहले play store पर play store पर आने की बाद यहाँ पर आपको search करना है whatsapp और अगर यहाँ पर whatsapp में कोई update दिखाया है तो सबसे पहले आपको अपने whatsapp को update कर लेना है अगर आपको whatsapp update नहीं है तो हो सकता है उसमें कुछ bug या वारस आ गया हो तो update कर लेंगे तो अच्छा रहेगा इसके बाद आपको यहाँ से बाहर आ जाना है अब next काम आपको क्या करना है आपको अपने mobile की setting को open करना है setting को open करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा से scroll करना है scroll करने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा apps का या फिर app manager या app management तो उस पर आपको click करना है फिर यहाँ पर आपको दोबारा से एक option मिलेगा manage apps, app manager या app management या फिर app list कुल्मिला जुलाकर app list या app manager जैसा option आएगा तो उसके बाद यहाँ पर आपके mobile के सारे apps आजाएंगे तो आपको अपने whatsapp को ढूंड़ना है तो यहाँ से scroll कीजे अब यहाँ पर आपको whatsapp आजाएगा तो इस पर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर आपके whatsapp का app info open हो जाएगा अब यहाँ पर आपको कुछ setting करनी होगी इसको आप यहाँ से भी open कर सकते हैं यहाँ से बाहर आजाएए आपको अपने whatsapp पर उंगली से दबा कर रखना है फिर यहाँ पर आपको i button दिखेगा छोटा सा यहाँ पर app info लिखा होगा या फिर more लिखा होगा तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपकी यह setting open हो जाएगी अब सबसे पहला काम आपको क्या करना है यहाँ पर नीचे आपको एक option मिलेगा force stop तो आपको इस पर क्लिक करके पहले whatsapp को force stop कर देना है उसके बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा clear data या फिर यहाँ पर आपको storage का option मिलेगा उपर या नीचे में इस पर आपको क्लिक करना है फिर यहाँ पर आपको एक option मिलेगा clear data इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको clear कैसे करना है ध्याने किएगा clear all data मत कीजेगा अगर आप clear all data करेंगे तो फिर आपके whatsapp से आपका account log out हो जाएगा तो आपको उसको दो बारे से login वगरा करना पड़ेगा तो यहाँ पर आपको केवल clear कैसे पर click करके okay कर देना है अब यहाँ पर आपको बाहर आना है थोड़ा सा और अब यहाँ पर आपको कुछ permissions को allow करना है यहाँ पर आपको एक option मिलेगा app permissions इस पर click कीजिए फिर यहाँ पर आपको कुछ options मिलेंगे allowed में जो कि allow है फिर नीचे आपको option मिलेगा not allowed जो option allowed नहीं है तो अगर यहाँ पर आपका phone वाला option allow नहीं है तो इसको allow कर दीजेगा इस प्रकार से इसके बाद आपको इसको भी back कर लेना है अब यहाँ पर आपको एक और option दीखेगा यहाँ पर देखे एक option है restrict data uses इस पर आपको click करना है और अब दीखे यहाँ पर आपको option मिलेगा wifi, mobile data अगर आपने दो sim लगाया है तो दोनों sim का mobile data देखने को मिलेगा तो अगर यह option enable नहीं है तो इसको आपको ऐसे tick कर देना है अगर आप यह enable नहीं करते हैं तो आपका whatsapp कभी भी आपके mobile data या wifi की data को use ही नहीं कर पाएगा तो आप किसी को ना ही message कर पाएँगे ना ही आप video call कर पाएँगे तो इसको सबसे पहले allow करना है फिर यहाँ से okay कर देजे बस इतना काम करने के बाद अब आपको यहाँ से बाहरा जाना है अब चलिए हम दोबारा से चलते अपने whatsapp पर और यहाँ से मैं फिर से दोबारा से video call करता हूँ video call या call तो यहाँ पर मैंने video call लगा दिया है अब देखिए यहाँ पर video call जा रही है यहाँ पर आप देख सकते हैं दिखा रहा है ringing इसका मतलब घंटी बज रही है तो अब मेरा video call लग रहा है अब यह problem बिल्कुल भी नहीं आ रही है तो देखिए यहाँ पर मैंने दूसरी mobile से call को उठा लिया है और यहाँ पर मेरा call लग चुका है तो इस प्रकार से आप अपने whatsapp में video call के connection problem को ठीक कर सकते हैं अगर आपको video पसंद आई हो video helpful लगा तो video को like कीजेगा और अगर आपका कोई भी question है तो comment box में जरूर से पूछ लीजेगा